नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में हथियार लहराना भी पड़ सकता है महंगा, SSC constable भर्ती के लिए आज से आवेदन शुरू। Pakdaua विवाह को हाईकोर्ट ने 10 साल बाद किया अमान्य। kk Pathak के शिक्षकों को सख्त चेतावनी, स्कूल से 15 किलोमीटर के दायरे में रहें। आईपीएल 2024 से पहले सीएसके को लगा बड़ा झटका, ये खिलाड़ी नहीं खेलेगा मैच। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। शिक्षक नियुक्ति परीक्षा के दूसरे चरण का शेड्यूल जारी। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से शिक्षक भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण को लेकर विस्तृत शेड्यूल जारी कर दिया गया है, जिसके तहत इस परीक्षा की शुरुआत 7 दिसंबर 2023 से होगी, जो कि 16 दिसंबर 2023 तक चलेगी। बता दें कि यह परीक्षा एक पाली में आयोजित की जाएगी, जिसका समय दोपहर 12 बजे से 2:30 बजे तक निर्धारित किया गया है। मालूम हो कि दूसरे चरण की परीक्षा 7, 8, 9, 10, 14, 15 और 16 दिसंबर को आयोजित की जाएगी, यानी कि इस बार कुछ 7 दिन परीक्षा आयोजित किए जाएंगे। वहीं अगर अभ्यर्थियों को दिए जाने वाले सेंटर की बात करें तो ये उन्हें अपने गृह जिले में नहीं दिया जाएगा, जबकि आसपास के जिले में देने का प्रयास किया जाएगा। बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए एडमिट कार्ड अगले सप्ताह या अगले माह की शुरुआत में जारी कर दिए जाएंगे। इस भर्ती के तहत शिक्षकों के एक लाख बाईस हजार दो सौ छियासी पदों को भरे जाएंगे। Bihar में हथियार लहराना भी पड़ सकता है महंगा। Bihar में किसी तरह के समारोहों में हर्ष फायरिंग किया जाना तो गैर कानूनी माना ही जाता था, वहीं अब समारोह में हथियार लहराना भी गैर कानूनी माना जाएगा। बता दें कि अवैध हथियार का इस्तेमाल करने वाले व्यक्ति पर आर्म्स एक्ट के तहत अलग से मुकदमा दर्ज होगा, तो वहीं समारोहों में हथियार लहराने वाले व्यक्ति के खिलाफ एफआईआर तो दर्ज होगी ही और साथ ही उनके वैध हथियार के लाइसेंस को भी रद्द कर दिया जाएगा। बता दें कि इस संबंध में बनाई गई एसओपी को Bihar Police मुख्यालय के द्वारा राज्य के सभी जिलों के पुलिस अधीक्षक को कड़ाई से अनुपालन कराने का निर्देश दिया गया है। वहीं एडीजी संजय सिंह के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि किसी भी सार्वजनिक आयोजन से पहले आयोजकों को संबंधित थाने को निर्धारित घोषणा पत्र में सूचना देना अनिवार्य होगा। इसके अलावा मैरिज हॉल व कम्युनिटी सेंटर को भी प्रपत्र करने के लिए भी प्रेरित करेंगे। बता दें कि समारोह स्थलों की सूची को थाना स्तर पर मेंटेन किया जाएगा। SSC constable भर्ती के लिए आज से आवेदन शुरू। आज यानी कि 24 Nov 2023 से Central Armed Police force यानी कि CAPF, NIA और SSF में Constable General Duty के लिए आवेदन करने की प्रक्रिया की शुरुआत हो गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए अपना आवेदन करना चाहते हैं वो कर्मचारी चयन आयोग यानी कि SSC की आधिकारिक website ssc.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए आयोग की ओर से नोटिफिकेशन भी जारी कर दी गई है, जिसके तहत आवेदन करने की अंतिम तारीख 28 दिसंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। बता दें कि इसके लिए परीक्षा का आयोजन वर्ष 2024 में फरवरी से मार्च महीने तक में आयोजित किया जा सकता है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो आवेदक को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से 10वीं कक्षा यानी मैट्रिक पास होना अनिवार्य है। वहीं इसके अलावा आयु सीमा 18 वर्ष से 23 वर्ष तक निर्धारित की गई है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए जारी किए गए नोटिफिकेशन को देख सकते हैं।
Pakdaua विवाह को हाईकोर्ट ने 10 साल बाद किया अमान्य। पटना हाईकोर्ट के जस्टिस पीबी बजंत्री एवं जस्टिस अरुण कुमार झा की खंडपीठ के द्वारा अपने एक महत्वपूर्ण निर्णय के तहत 10 साल बाद Pakdaua विवाह को अवैध बताकर अमान्य कर दिया गया है और यह स्पष्ट कर दिया गया है कि किसी भी महिला के माथे पर जबरदस्ती सिंदूर लगाना हिंदू कानून के तहत विवाह नहीं है। हिंदू विवाह तक वैध नहीं है जब तक वह स्वैच्छिक न हो और सप्तपदी की रस्म के साथ न हो। दरअसल यह फैसला अपीलकर्ता रविकांत की याचिका पर सुनवाई करते हुए लिया गया है। बता दें कि अपीलकर्ता रविकांत जो उस समय एक सिग्नल मैन थे, उसे बंदूक की नोक पर 10 साल पहले लखीसराय जिले में अपहरण कर लिया गया था और प्रतिवादी दुल्हन के माथे पर सिंदूर लगाने के लिए मजबूर किया गया था, जिसके बाद रविकांत के द्वारा जबरन शादी को रद्द करने के लिए फैमिली कोर्ट में मामला दायर करवाया गया। केंद्र सरकार Bihar के इन जिलों में बेच रही सस्ते रेट पर आटा दाल। Bihar में आटा, दाल और प्याज की बढ़ती कीमतों से आम आदमी को हो रही परेशानियों को देखते हुए केंद्रीय उपभोक्ता मंत्रालय की ओर से एक बड़ी राहत दी गई है। दरअसल केंद्रीय उपभोक्ता मंत्रालय के खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय की ओर से राज्य के कुछ जिलों में भारत आटा व चना दाल केंद्रीय भंडार नेफेड एवं एनसीसीएफ के सभी फिजिकल एवं मोबाइल आउटलेट से सस्ते दर पर लोगों को उपलब्ध कराया जा रहा है। इस संबंध में एनसीसीएफ पटना के शाखा के प्रबंधक राजेश कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि भारत आटा ब्रांड के अंतर्गत एमआरपी सत्ताईस दशमलव पाँच शून्य रुपए प्रति किलोग्राम है। वहीं भारत ब्रांड चना दाल साठ रुपए प्रति किलो की दर पर बिक्री की जा रही है। इसके अलावा प्याज पच्चीस रुपए प्रति किलो की दर से बेची जा रही। बता दें, केंद्र सरकार की इस मदद का लाभ Bihar की राजधानी पटना समेत आरा, दरभंगा और मुजफ्फरपुर समेत कई जिलों को मिल रहा है। जस्टिस विवेक चौधरी को राज्यपाल ने दिलाई पटना हाई कोर्ट के जज पद की शपथ। आज पटना हाई कोर्ट को एक और जज मिल गया है। दरअसल राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा राजभवन में एक सादे समारोह में भारत सरकार के कानून व न्याय मंत्रालय द्वारा सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम के अनुशंसा पर कलकत्ता हाई कोर्ट से पटना हाई कोर्ट में स्थानांतरित किए गए जज जस्टिस विवेक चौधरी को पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई गई। इस दौरान इस समारोह में Bihar मंत्रिमंडल के सदस्यगण, पटना हाईकोर्ट के जज, महाधिवक्ता और विभागीय प्रमुख उपस्थित रहे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जस्टिस विवेक चौधरी के जज के रूप में योगदान मिलने के बाद अब पटना हाईकोर्ट में जजों की कुल संख्या पैंतीस हो गई है। हालाँकि जजों के स्वीकृत पद पटना हाईकोर्ट में तिरपन है। ऐसे में अब भी पटना हाईकोर्ट में जज के एक तिहाई पद रिक्त हैं। kk Pathak की शिक्षकों को सख्त चेतावनी, स्कूल से 15 किलोमीटर के दायरे में रहे। Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk Pathak के द्वारा बीपीएससी से चयनित शिक्षकों को चेतावनी जारी करते हुए कहा गया है कि वे सभी स्कूल से 15 किलोमीटर के दायरे में रहें। अगर वे स्कूल से 15 किलोमीटर के दायरे में नहीं रहते हैं तो उनकी नौकरी चली जाएगी। वहीं वैसे शिक्षक जिनकी पोस्टिंग गाँव में हुई है और वो गाँव में नहीं रहना चाहते तो वो जा सकते हैं। यह विकल्प उनके लिए खुला हुआ है। दरअसल kk Pathak Buxar जिले के दौरे पर गए थे, जहाँ उन्होंने डुमरांव के जिला शिक्षक प्रशिक्षण संस्थान का निरीक्षण किया। इस दौरान ही उन्होंने यह सभी बातें कही। इसके साथ उन्होंने वहां प्रशिक्षण ले रहे शिक्षकों से यह भी जाना कि उन्हें किसी प्रकार की कोई परेशानी तो नहीं हो रही। अपर मुख्य सचिव के द्वारा क्लासरूम का निरीक्षण भी किया गया।
Bihar में यहाँ जमीन के अंदर से निकली भगवान विष्णु की प्राचीन मूर्ति। Bihar के गोपालगंज जिले के गोपालपुर थाना क्षेत्र के सोनिकपुर संत पट्टी में एक खेत की जुताई के दौरान जमीन के अंदर से भगवान विष्णु के एक प्राचीन मूर्ति मिली है। जैसे ही इस बात की सूचना मिली वहां ग्रामीणों की भीड़ लग गई। वहीं इसके अलावा प्रशासनिक अधिकारी भी वहां पहुंचे। बता दें कि जुताई के क्रम में ट्रैक्टर की हल से कोई भारी चीज टकराई और तेज आवाज आई। जब इसकी जांच पड़ताल की गई तो वहां एक पत्थर मिला, जिसे साफ करने के बाद भगवान विष्णु की आकृति दिखी, जिसमें भगवान विष्णु अपने हाथों में शंख, चक्र, गदा और पुष्प धारण किए हुए हैं। वहीं मुख्य प्रतिमा के तीन तरफ किनारे किनारे अन्य देवी देवता के छोटे छोटे चित्र बनाए हुए हैं। बता दें कि मूर्ति मिलते ही अब वहां मंदिर बनाने की तैयारी शुरू हो गई है। मालूम हो कि इससे पहले भी जुताई के क्रम में हनुमान जी और राधा कृष्ण की मूर्ति मिल चुकी है, लेकिन उस दौरान लोगों के द्वारा उतनी सक्रियता नहीं दिखाई गई थी। दिल्ली और कोलकाता से पटना आ रहा विमान इस वजह से हुआ डाइवर्ट। आज शुक्रवार को दिल्ली से Bihar की राजधानी पटना आ रही इंडिगो एयरलाइंस की फ्लाइट संख्या छह ई दो एक शून्य तीन को कोलकाता डाइवर्ट कर दिया गया। तो वहीं कोलकाता से पटना आ रही इंडिगो की फ्लाइट संख्या छह ई सात एक तीन को रायपुर के लिए डाइवर्ट कर दिया गया। बता दें कि इसको लेकर ऐसी जानकारी सामने आई है कि विमान का यह डाइवर्सन पटना में विजिबिलिटी कम होने की वजह से किया गया है। दरअसल लैंडिंग के वक्त पायलट को रनवे नजर नहीं आ रहा था, जिस वजह से विमान को डाइवर्ट कर दिया गया। मालूम हो कि पटना समेत आसपास के इलाकों में कोहरे छाए हुए हैं, जिस कारण विजिबिलिटी कम है। बता दें कि एक दिन पहले भी पटना एयरपोर्ट पर विमान सेवा कोहरे की वजह से प्रभावित हुई थी। उत्तरकाशी टनल में फंसे इकतालीस मजदूर आज शाम तक हो सकते हैं रेस्क्यू। पीएमओ के पूर्व सलाहकार भास्कर खुलबे के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि ड्रिलिंग की शुरुआत हो गई है। उन्होंने बताया कि ग्राउंड पेनिट्रेशन रडार अध्ययन से पता चलता है कि सुरंग के अंदर अगले पांच मिनट तक कोई अवरोध नहीं है। हमें उम्मीद है कि आज शाम मजदूरों को सुरंग से सुरक्षित बाहर निकाल लिया जाएगा। अभी स्थिति पहले से काफी बेहतर है। गुरुवार को अमेरिकन ऑगर मशीन का प्लेटफॉर्म ढह गया था। ऐसे में अब इस प्लेटफॉर्म को नया रूप देकर काम के लिए तैयार कर लिया गया है। बता दें कि इन सबके अलावा अब केंद्रीय मंत्री जनरल वीके सिंह भी रेस्क्यू स्थल पर पहुंच चुके हैं। वहीं इसके अलावा उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी बुधवार से रेस्क्यू स्थल पर हैं और समय-समय पर टनल में फंसे मजदूरों से बातचीत कर रहे हैं और आश्वस्त कर रहे हैं कि उन्हें जल्द ही रेस्क्यू करा दिया जाएगा। प्रधानाध्यापक नियुक्ति परीक्षा का संशोधित सिलेबस जारी। बीते दिन बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि बीपीएससी के द्वारा Bihar में प्रधानाध्यापक पद पर की जाने वाली नियुक्ति को लेकर होने वाली परीक्षा को लेकर संशोधित सिलेबस जारी कर दिया गया है, जिसके तहत यह परीक्षा 150 अंकों की होगी, जिसमें हिंदी और अंग्रेजी भाषा के व्यवहारिक ज्ञान से संबंधित प्रश्नों की संख्या 30 होगी। इसमें 30 फीसदी अंक लाना जरूरी होगा। इसके अलावा इसमें 40 प्रश्न सामान्य अध्ययन के होंगे और 80 प्रश्न विषय से संबंधित होंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विषयों से संबंधित प्रश्न Bihar विद्यालय परीक्षा समिति और एनसीईआरटी सिलेबस के अनुरूप होंगे। तो वहीं इसके अलावा सामान्य अध्ययन के एससीईआरटी के सिलेबस से संबंधित होंगे।
Bihar को विशेष राज्य के दर्जे को लेकर ललन सिंह का बयान। इन दिनों एक बार फिर से Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने का मामला चर्चा का विषय बन गया है। इसी कड़ी में अब जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के द्वारा भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि Bihar में खनिज और खदान नहीं है तो उद्योग स्थापित हो नहीं सकता। ललन सिंह ने कहा कि वो बार बार पैकेज की बात करते हैं, आखिर कौन सा पैकेज उन्होंने दिया है? केंद्र सरकार प्रयास करती है कि जो Bihar सरकार की योजना है उसमें कुछ योगदान दे दे और उसे अपनी योजना साबित कर दे। रघुराम राजन कमेटी किसने बनाई थी? केंद्र की सरकार ने बनाई थी। कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में Bihar के पिछड़ेपन की चर्चा की है और अन्य राज्य को भी चर्चा की है तो उन राज्यों को भी मिलना चाहिए। अगर अगर कोई राज्य पिछड़ा है और उसे विकसित राज्य के बराबरी में नहीं लाया जाएगा तो कैसे विकसित भारत बनेगा? उन्होंने कहा कि Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाना चाहिए, यह Bihar की आवश्यकता है। हम लोग इसके लिए आंदोलन करेंगे। जो Bihar के विकास व उत्थान के साथ जुड़ा हुआ मामला है उसे भाजपा वाले मरा हुआ घोड़ा कैसे बोल सकते हैं? ये उनकी सोच है, ये Bihar के प्रति उनके नजरिए को दर्शाता है। पीएम पर दिए टिप्पणी को लेकर लालू यादव पर मोदी कैबिनेट के खास मंत्री का हमला। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय के द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के द्वारा दिए गए टिप्पणी को लेकर उन पर हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री को अशुभ कहना गरीबों का अपमान है। पीएम देश की शान है। आज सारी दुनिया भारत को सम्मान की दृष्टि से देख रहा है। पीएम मोदी के नेतृत्व में खेल का तेजी से विकास हो रहा। खेल में प्रोत्साहन दिए जाने के कारण भारत नित्य नए परचम लहरा रहा है। पीएम पर टिप्पणी करना लालू प्रसाद यादव की ओछी मानसिकता को दर्शाता है। उन्हें इसके लिए जनता से क्षमा मांगना चाहिए। उन्होंने कहा कि Bihar में खेलों का विकास नहीं हो पाया। लालू नीतीश के तैंतीस वर्षों के शासन में खेलों का विकास नहीं हो पाया। पीएम मोदी हमेशा Bihar का हित चाहते हैं। राहुल गांधी के पनौती वाले बयान पर रविशंकर प्रसाद का हमला। विश्व कप 2023 में भारत की हार पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी के द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पनौती बोला गया था। ऐसे में अब इसको लेकर एक तरफ जहां राहुल गांधी को चुनाव आयोग की तरफ से नोटिस भेज दिया गया है, तो वहीं दूसरी ओर भाजपा नेता रविशंकर प्रसाद के द्वारा भी राहुल गांधी पर हमला बोलते हुए कहा गया है कि उन्हें चुनाव आयोग की नोटिस का जवाब देना चाहिए। आदर्श आचार संहिता के दौरान पीएम जैसे वरिष्ठ पदों के प्रति कुछ शिष्टाचार होना चाहिए, लेकिन राहुल गांधी तो सामान्य शिष्टाचार भी भूल गए। उन्हें क्या हो गया है? वह एक पूर्व प्रधानमंत्री के बेटे, पूर्व प्रधानमंत्रियों के पोते और परपोते हैं। बाकी तो देश उनकी क्षमता को जानती ही है। उन्होंने कहा कि जो वंशवाद की राजनीति से आगे बढ़ रहे हों, क्या वह प्रधानमंत्री के लिए ऐसा अनुचित शब्द बोलेंगे? यह निराशाजनक है। जीत या हार खेल का हिस्सा है, लेकिन आप देश के पीएम के लिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं, इसके लिए उन्हें तुरंत माफी मांगनी चाहिए। आईपीएल 2024 से पहले सीएसके को लगा बड़ा झटका, ये खिलाड़ी नहीं खेलेगा मैच। आईपीएल 2024 से पहले महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली टीम चेन्नई सुपर किंग्स को एक बड़ा झटका लग गया है। दरअसल 2024 में होने वाले आईपीएल में स्टार ऑलराउंडर बेन स्टोक्स नहीं खेलेंगे। इसकी जानकारी सीएसके के द्वारा दी गई है। बता दें कि सीएसके की ओर से इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर कर यह बताया गया है कि इंग्लैंड के लाल बॉल के कप्तान और ऑलराउंडर बेन स्टोक्स ने अपने कार्यभार और फिटनेस को सही करने के लिए आईपीएल 2024 के लिए खुद को उपलब्ध नहीं कराने का मन बनाया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक बेन स्टोक्स के द्वारा पैंतालीस आईपीएल मैचों में चौबीस दशमलव छह एक की औसत से 935 रन बनाए गए हैं। इस दौरान उनका स्ट्राइक रेट एक सौ तैंतीस नौ पाँच का रहा। उन्होंने दो शतक और दो अर्धशतक लगाए हैं। गेंदबाजी में स्टोक्स ने अट्ठाईस विकेट हासिल किए हैं। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, नियुक्ति परीक्षा के दूसरे चरण की परीक्षा कितने पाली में आयोजित की जाएगी?
शिक्षक।
ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी एक, ऑप्शन डी चार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एक। अगला सवाल, SSC constable भर्ती के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख क्या है? ऑप्शन ए 28 दिसंबर 2023, ऑप्शन बी 30 दिसंबर 2023, ऑप्शन सी 10 दिसंबर 2023, ऑप्शन डी 14 दिसंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 28 दिसंबर 2023। अगला सवाल, जस्टिस विवेक चौधरी के जज के रूप में योगदान मिलने के बाद पटना हाईकोर्ट में जजों की संख्या कितनी हो गई है? ऑप्शन ए उनतीस, ऑप्शन बी चौंतीस, ऑप्शन सी तिरपन, ऑप्शन डी पैंतीस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पैंतीस। अगला सवाल, Bihar के किस जिले में भगवान विष्णु की प्राचीन मूर्ति मिली है? Option A Araria, option B Gopalganj, option C Katihar, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी गोपालगंज। अगला सवाल, आईपीएल 2024 में सीएसके के किस खिलाड़ी ने खुद को टीम से दूर कर लिया है? Option A Ben Stokes, option B Mahendra Singh Dhoni, option C Ravindra Jadeja, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बेन स्टोक्स। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, नुनू गोलू कुमार, गोनर शर्मा, मोहम्मद सकीर हुसैन, सिद्धार्थ कुमार, अनीता कुमारी, मदन कुमार मोहित, अशोक ठाकुर, दिनेश ठाकुर, अनीता कुमारी, अशोक ठाकुर, सुबोध बैठा, मंटू कुमार, नौशद अंसारी, अनीता कुमारी, कन्हैया कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, पीएम के लिए पनौती शब्द का इस्तेमाल करने पर आपकी क्या राय है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।